स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की love story को। कहते हैं प्यार किसी से भी और कभी भी हो सकता है। दुनिया में हमने कई प्रेम कहानियां सुनी हैं, ऐसी ही एक love story है मूमल और Mahendra की। इस कहानी में जहां मूमल बहुत सुंदर थी, वहीं Mahendra साहसी थे। mumal Mahendra की love story बहुत सालों पुरानी है। चलिए हम बताते हैं क्या है मूमल और Mahendra की प्रेम कहानी। मूमल राजस्थान के जैसलमेर के लौंद्रवा की रहने वाली थी, वहीं Mahendra अमरकोट के रहने वाले थे। लौंद्रवा जैसलमेर के पास बहने वाली काक नदी के पास बसा हुआ है और यही राजकुमारी मूमल का महल था, जिन्हें इकिंदभिया महल भी जाना जाता है। मूमल महल के मेड़ी पर रहती थी। राजस्थान में छत पर बने कमरों को मेड़ी कहा जाता है। कहते हैं कि इस महल के ऊपर जाने के लिए कई खुफिया रास्ते थे और यह महल एक रहस्यमय जगह था। इस महल में अजगर, शेर, सांप जैसे डरावने जानवर रहते थे, जिन्हें देखकर हर कोई डर जाता था, तो लोग इस महल में जाने से डरते थे। कहते हैं कि मूमल ने सभा में यह ऐलान किया था कि जो राजा इन सभी डरावने जानवरों से लड़कर मुझ तक पहुंचेंगे, मैं उसी के साथ शादी करूंगी। वहीं राजकुमारी मूमल इतनी खूबसूरत थी कि उनकी खूबसूरती के चर्चे गुजरात, मारवाड़, ईरान, इराक और सिंध तक फैले हुए थे। जानकारी के अनुसार कहा जाता है कि कई राजा यहाँ मूमल से मिलने आए, लेकिन कोई भी राजकुमारी तक पहुँच नहीं पाता। वहीं अगर पहुँच भी जाता तो फिर वह राजकुमारी के सवालों के जवाब नहीं दे पाता था। राजा को शिकार करने का बड़ा शौक था। Mahendra अपने साले हमीर के साथ अमरकोट के पास शिकार करते थे। इसी के चलते एक दिन राजा Mahendra शिकार करते करते काक नदी के पास बसे लौंद्रवा में पहुंच गए। वहीं Mahendra ने एक सुंदर बगीचा देखा और इस बाग में कई तरह के फूल, फलदार पेड़ आदि के बीच एक महल दिखाई दिया। Mahendra को महल देखने में बड़ा सुंदर और अजीब लगा। इस महल के ऊपर कई खतरनाक पशुओं के चित्र बने हुए थे। वहीं राजा Mahendra महल को देखने के लिए बगीचे में अंदर आ गए। वहां उनको एक दासी दिखाई दी। दासी ने Mahendra को रुकने के लिए कहा। वहीं Mahendra ने कहा कि हम शिकार करते हुए यहाँ पहुँच गए हैं और थक चुके हैं, इसलिए आराम करना चाहते हैं। वहीं दासी ने Mahendra को राजकुमारी मूमल के बारे में बताया और कहा कि वह बहुत ही सुंदर है और उनकी खूबसूरती के चर्चे पूरे विश्व में प्रसिद्ध हैं। इसके बाद दासी ने Mahendra से पूछा कि क्या आपने उनका नाम सुना है? इस पर राजा ने जवाब देते हुए कहा कि नहीं, मैंने नहीं सुना है। इस पर दासी ने कहा कि ये महल और बगीचा राजकुमारी मूमल का ही है और वह यहाँ अपनी सहेलियों के साथ रहती हैं।
साथ ही दासी ने राजा को बताया कि जो जो व्यक्ति राजकुमारी तक पहुंचेगा और उनके सवालों का जवाब देगा, राजकुमारी उसी से शादी करेंगी। वही ये सब सुनने के बाद राजा Mahendra राजकुमारी mumal के बारे में और जानने के लिए उत्सुक हो गए। फिर क्या था, यहीं से mumal Mahendra की love story शुरू हो जाती है। वहीं इसके बाद दासी राजकुमारी mumal को राजा Mahendra के बारे में बताती हैं और राजकुमारी उसे कहती हैं कि वे हमारे मेहमान हैं और उनके रहने का इंतज़ाम किया जाए। राजा Mahendra वहाँ रुक जाते हैं और एक सेवक जब उनके पास भोजन लेके आता है तो उससे राजा ने राजकुमारी mumal के बारे में जानना चाहा। तब सेवक कहता है कि अगर मैं आपको राजकुमारी mumal के बारे में बताने लग गया तो सुबह से शाम हो जाएगी। राजकुमारी mumal इतनी सुंदर है कि उनकी खूबसूरती को शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। वह इतनी सुंदर है कि जब वह शीशे के सामने जाती है तो शीशा टूट जाता है। वहीं वह दूध से नहाती है और तन पर चंदन का लेप लगाती है। वह दुनिया में सबसे सुंदर और अलग है। इसके बाद सेवक कहता है कि उन्हें देखने के लिए दूर दूर से प्रसिद्ध राजा, महाराजा और कई राजकुमार आए, लेकिन राजकुमारी ने उनकी तरफ एक नज़र भी नहीं देखा। सेवक ने कहा कि राजकुमारी उस राजकुमार से शादी करेगी जो उसका दिल जीत लेगा, वरना वह जीवन भर शादी नहीं करेंगी। यह सब सुनने के बाद राजा Mahendra राजकुमारी से मिलने के लिए उत्सुक हो गए और उन्होंने राजकुमारी से मिलने के लिए संदेश भिजवाया। वहीं राजकुमारी ने Mahendra को ऊपर बुलाया और राजा Mahendra mumal को देखते ही स्तब्ध रह गए। साथ ही mumal से नजरें हटा नहीं पाए। दूसरी ओर राजकुमारी भी Mahendra के चेहरे के तेज और आंखों को देखती रह गई। वहीं mumal ने राजा Mahendra का स्वागत किया। दोनों साथ रात भर बैठे बातें करते रहे। इसी के चलते दोनों को पहली नज़र में एक दूसरे से प्यार हो गया था। वहीं दोनों रात भर बातें करते रहे और न जाने कब सुबह हो गई। लेकिन न तो राजा वहां से जाना चाहते थे और न ही mumal चाहती थी कि Mahendra वहां से जाए। आखिर राजा को न चाहते हुए भी वहां से जाना पड़ा। लेकिन Mahendra ने mumal से वादा किया कि वह जल्द ही वापस मिलने आएंगे। राजा Mahendra राजकुमारी को देखने के बाद सब कुछ भूल गए और उनके दिमाग और दिल में केवल mumal बस गई। इसी के चलते राजा ने मन में ठान लिया कि वह mumal से शादी करके उससे अपने साथ अमरकोट लेके जाएंगे। बता दें कि राजा Mahendra पहले से शादीशुदा थे और उनकी पहले से ही सात पत्नियां थीं। इसी के चलते जब राजा अमरकोट पहुंचे तो उन्होंने राजकुमारी mumal से मिलने के लिए एक प्लान बनाया। Mahendra के यहाँ एक रामू राय का नामक व्यक्ति रहता था जो ऊँट चराने का काम करता था। राजा उसके पास गए और बोले कि मुझे एक ऐसा ऊँट चाहिए जो रात को मुझे लौंद्रवा लेकर जाए और सुबह अमरकोट वापस ले आए। इसे सुन रामू रायका ने कहा कि एक चीतल नाम का ऊँट है जो बहुत तेज दौड़ता है, जो आपको वह रात को पहुंचा देगा लौंद्रवा और सुबह अमरकोट वापस लेके आ जाएगा।
शाम को रामू राय का ऊँट को सजाकर Mahendra के पास लेके आ गए और राजा उस पर सवार होकर राजकुमारी mumal से मिलने के लिए पहुंच गए और सुबह अमरकोट लौट आए। धीरे धीरे Mahendra और mumal की प्रेम कहानी परवान चढ़ने लगी और यह मिलने वाला सिलसिला बहुत दिनों तक चला। वहीं कुछ दिन बाद इस बारे में राजा की सातों पत्नियों को पता चल गया। उन्होंने राजा Mahendra को रोकने के लिए एक षड्यंत्र रचा और ऊँट चीतल के पैर तोड़वा दिए ताकि राजा mumal से मिलने ना जा सके। लेकिन कहते हैं ना, सच्चे प्यार का कभी अंत नहीं होता। Mahendra दूसरा ऊँट लेकर राजकुमारी mumal से मिलने के लिए लौंद्रवा पहुंचे, लेकिन उन्हें पहुंचने में बहुत देर हो गई थी और राजकुमारी mumal उनका इंतजार करते करते सो गई। इसी के चलते अब Mahendra mumal की love story में एक मोड़ आता है। mumal के साथ उनकी बहन सुमल भी थी। वह उस दिन खेलती खेलती सो गई। उस दिन mumal की बहन ने पुरुषों के कपड़े पहन रखे थे। वहीं जब राजा वहां पहुंचा और उसने ये देखा कि Mahendra ने सोचा कि mumal के साथ यह पुरुष कौन है, यह देख राजा वापस लौट गया और Mahendra का चाबुक टूटकर वहीं गिर गया। राजा ने सोचा कि mumal किसी और से प्रेम करती है। सुबह mumal उठी और उसने वह चाबुक देखा और समझ गई कि यहाँ राजा आए थे और उन्हें बिना मिले राजा Mahendra के लौट जाने की वजह भी उन्हें पता चल गई। इसी के चलते राजकुमारी कई दिनों तक राजा का इंतजार करती रही, लेकिन Mahendra नहीं आए। राजकुमारी ने खाना छोड़ दिया, श्रृंगार करना छोड़ दिया, लेकिन राजा नहीं लौटे। दूसरी ओर Mahendra को यकीन नहीं हो रहा था कि आखिर mumal ऐसा कैसे कर सकती हैं। राजकुमारी के राजा को कई खत लिखे गए, लेकिन Mahendra तक चिट्ठी पहुंचने से पहले उनकी सातों पत्नियां उन्हें फाड़ देती, जिसके बारे में राजा को भनक तक नहीं लगती। फिर राजकुमारी mumal ने Mahendra से मिलने के लिए अपने सेवक को भेजा, लेकिन अमरकोट में उसे राजा से मिलने नहीं दिया गया। वहीं सेवक ने हार नहीं मानी और छुप कर बैठ गया और रात को वह Mahendra के पास पहुंच गया। उस समय राजा सो रहे थे, तभी वह सेवक गाना गुनगुनाने लगा। तुम्हारे बिना सोढ़ राण यह धरती धुंधली, तेरी mumal राजकुमारी है उदास। mumal के बुलावे पर असल प्रियतम Mahendra अब तो घर आओ। इस पंक्ति का मतलब है कि राजा Mahendra तुम्हारे बिना वह धरती धुंधली है और तुम्हारी mumal उदास है, तुम्हें तुम्हारी mumal बुला रही है। मेरे प्रियतम अब तो घर आ जाओ। यह जब राजा ने सुना तो वह बाहर आए। वहीं Mahendra ने सेवक को सारी बातें बताई और सेवक राजकुमारी mumal के पास राजा को संदेशा लेके पहुंच गए। यह सुनकर mumal के पैरों तले जमीन खिसक गई और उसके समझ में आ गया कि आखिर गलतफहमी की वजह क्या थी।
इसके बाद राजकुमारी ने दोबारा राजा के पास संदेश भिजवाया कि वह राजा से मिलने अमरकोट आ रही है। वहीं जब ये सब Mahendra को पता लगा तो उन्होंने सोचा कि राजकुमारी mumal निर्दोष है, तभी वह मुझसे मिलना चाहती हैं। राजा ने फिर संदेश भेजा कि mumal को यहाँ पर आने की ज़रूरत नहीं है, वह खुद उनसे मिलने आ रहे हैं। राजकुमारी mumal ये सुनकर बहुत खुश हुई और राजा Mahendra का इंतजार करती रही। वहीं राजा ने सोचा क्यों न mumal के प्रेम की परीक्षा ली जाए। तब राजा ने लौंद्रवा पहुंचकर एक संदेश mumal के पास भेजा कि Mahendra को सांप ने डस लिया है और उनकी मृत्यु हो गई। यह संदेश राजकुमारी तक पहुंचा और यह सब सुनने के बाद mumal वहीं गिर पड़ी। साथ ही कई बार Mahendra Mahendra का नाम पुकारने के बाद उन्होंने प्राण त्याग दिए। दूसरी ओर यह खबर राजा तक पहुंची कि Mahendra के वियोग में राजकुमारी mumal ने प्राण त्याग दिए, तो राजा भी रेत के टीलों में रोते रोते mumal mumal करते रहे और उन्होंने भी प्राण त्याग दिए। इस तरह इस अनोखी प्रेम कहानी का बेहद दुखद अंत हुआ। लेकिन किसी ने सोचा नहीं था कि mumal Mahendra के मिले बिना इस love story का अंत हो जाएगा। तो कैसी लगी आपको आज की ये love story, कमेंट करके बताइएगा और ऐसे ही इंटरेस्टिंग स्टोरी जानने के लिए बने रहिए चैनल पे।